फ्रेंड्स आज हम एक ऐसी रेसेपी बनाने वाले हैं जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा ये रेसेपी जितने दिखने में अच्छी है इससे कही ज्यादा खाने में अच्छी है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की ये नई और टेस्टी रेसेपी इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने तेल को गरम होने के लिए रखा था तेल थोड़ा सा गरम हो जाए फिर हम इसमें आलू डालेंगे यहाँ पर मैं चार जीतने आलू को फ्राइ करती हूँ आलू को हम 3-4 मिनिट तब मेडियम फ्लैम पर ही फ्राइ करेंगे 3-4 मिनिट में ये आलू अच्छे से पक गए है अब हम एक आलू लेंगे और इसके पर एक कटोरी रखेंगे और थोड़ासा प्रेस करेंगे सबी आलू इसी तरह से मेश कर लेंगे अब हम एक दूसरी प्लेट लेंगे यहाँ पर मैंने कोईन बेपर लिया है इसकी मदल से इस प्लेट को हम कवर कर लेंगे अगर आपके पास कोईन बेपर नहीं है तो आप प्लेट में थोड़ा सा तेल लगा लिजेगा अब हम इस प्लेट में आलू रखेंगे मैंने एक रोटी को फ्राइ किया था जिसे एक रिस्पी हो गई है इसके हम छोटे-छोटे टुकडे करेंगे और फी रखेंगे इससे थोड़ा सा क्रंची टेस्ट आएगा यहाँ पर मैंने प्यास को बारिक काट लिया है वो डालेंगे दो से तीन चमत जितना कटा हुआ टमाटर डालेंगे वो पी दो से तीन चमत जितना यहाँ पर मैंने हरी मिर्च को बारिक काट लिया है वो डालेंगे आदी चमत जितना अब स्वाद की एकोडिंग थोड़ा सा ही नमक डालना है यहाँ पर मैंने काश्मेरी लाल मिर्च पावडर लिया है वो डालेंगे जिसे कलर और टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है यहाँ पर मैं एक चीज डालना भूल गए हूँ आप ज़रूर डालिएगा आप इसमें एक से दो चमत जितना टोमेटो केचप डालिएगा जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है यहाँ पर मैंने एक नॉंस्टिक पैन ली है और उसमें कटोरी के उल्टा रखा है यार है और बहुत ही बढ़िया लग रही है इसे कैसे खाना है वो देख लेते हैं एक आलू को हम ऐसे उठाएंगे और फिर खाएंगे फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजेगा और नई लगा हो तो डिस्क लाइक चलिए मिलते हैं एक नई रैसे पे के साथ तब तक के लिए बाए